हमारा एट्टी फाइववां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, जो कि अनुच्छेद उन्नीस दो के प्रयोग पर संविधान द्वारा उपबंधित किए गए युक्ति युक्त निर्बंधन के अंतर्गत आ सकेंगे? ऑप्शन ए, गुप्तचर अधिकारी द्वारा गोपनीय सामग्री को प्रकट करना। ऑप्शन दो, हथियार उठाने के लिए भाषण देना। ऑप्शन तीन, भाषण जो लोकसभा में सरकार की स्थिरता को बाधित कर सकता है। ऑप्शन चार, न्यायालय की अवमानना। अगर आप देखें तो दो ऑप्शन, हथियार उठाने के लिए भाषण देना, ये युक्तियुक्त निर्बंधन में नहीं आता, <clears throat> युक्तियुक्त निर्बंधन में नहीं आता, बाकी तीनों आते हैं। तो इसका राइट आंसर है ए, यानी एक, सॉरी ए नहीं, इसका आएगा, इसका भाषण जो लोकसभा में सरकार की स्थिरता को बाधित कर सकता है, इसके ऊपर युक्तियुक्त निर्बंधन लागू नहीं होता। तो इसमें तीन नहीं आएगा, बल्कि एक, दो, चार। न्यायालय की अवमानना संबंधित मामले भी आते हैं, गुप्तचर अधिकारी द्वारा गोपनीय सामग्री को प्रकट करना भी आता है, हथियार उठाने के लिए भाषण देना, ये भी युक्तियुक्त निर्बंधन के अंतर्गत आता है। हमारा एट्टी सेवन वा क्वेश्चन है, निवारक निरोध कानून के तहत हिरासत में लिए गए व्यक्ति के पास संविधान के अंतर्गत मौलिक अधिकार के रूप में कौन से संरक्षण उपलब्ध हैं? ए ऑप्शन है, बंदी बनाए गए व्यक्ति को निरोध के आधार के बारे में सूचित किया जाना चाहिए, भले ही वह जनहित के विरुद्ध हो। देखो ऐसे ऑप्शन अतिशयोक्ति है, अगर जनहित के विरुद्ध होगा तो वो बताना जरूरी नहीं है, तो पहला एलिमिनेट तो ऐसे ही हो जाता है। दूसरा, निरुद्ध किए व्यक्ति को 24 घंटे के अंदर रिहा कर दिया जाना चाहिए, जबकि मजिस्ट्रेट आगे के निरोध को प्राधिकृत नहीं करता है। ये भी गलत ऑप्शन है, क्योंकि 24 घंटे के अंदर रिहा करने का प्रावधान नहीं है, बल्कि 24 घंटे के अंतर्गत मजिस्ट्रेट के सामने प्रस्तुत करने का प्रावधान है। नेक्स्ट हमारा बंदी बनाए गए व्यक्ति को निरोध के आदेश के विरुद्ध अभ्यावेदन देने का अवसर दिया जाना चाहिए। राइट आंसर है, तो इसका राइट आंसर होगा ए, केवल तीन कथन ही सत्य है। अनुच्छेद बत्तीस, अनुच्छेद बाईस गिरफ्तार या हिरासत में लिए व्यक्ति को सुरक्षा प्रदान करता है और सुरक्षा प्रदान करता है। और जो बंदी से दो प्रकार की होती है, एक दंडात्मक होती है, एक निवारक होती है। दंडात्मक बंदिश किसी व्यक्ति को उसके द्वारा किए गए अपराध के लिए अदालत में मुकदमे और शोध दोष सिद्धि के बाद दंडित करना होता है। वहीं निवारक निरोध होता है, जो निवारक निरोध लिखा हुआ है, किसी व्यक्ति को बिना किसी मुकदमे अदालत द्वारा दोष सिद्धि के हिरासत में लेना है, अर्थात अपराध होने से पहले ही उसको पकड़ लेना है। अगर किसी व्यक्ति को तीन महीने से अधिक अवधि के लिए निरुद्ध नहीं किया जा सकता है, इस प्रावधान के तहत क्या है, किसी व्यक्ति को कितने महीने तक, तीन महीने तक से अधिक अवधि के लिए विरुद्ध बंदी नहीं बनाया जा सकता, जब तक एक सलाहकार बोर्ड ऐसा करने के लिए सिफारिश ना करे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है एट्टी सिक्सवां, निम्नलिखित निम्नलिखित में से कौन से सिद्धांत गांधीवादी सिद्धांत हैं? जो नीति निर्देशक सिद्धांत हैं उनको तीन हिस्सों में बांटा गया है, एक गांधीवादी, उदारवादी और समाजवादी। आपको बताना है इनमें से कौन से गांधीवादी सिद्धांत हैं। पहला, समान न्याय को बढ़ावा देना और निर्धनों को निःशुल्क विधि सहायता प्रदान करना। आपको पता है ये गांधीवादी सिद्धांत नहीं होकर समाजवादी सिद्धांत है। कौन सा सिद्धांत है? समाजवादी। एक वैसे नहीं आता। दूसरा, लोगों के पोषण स्तर और जीवन स्तर को ऊपर उठाना और लोक स्वास्थ्य में सुधार करना, ये भी समाजवादी है न कि गांधीवादी। तीसरा है ग्राम पंचायतों का संगठन करना और उन्हें स्वशासन की इकाई के रूप में कार्य करने में सक्षम बनाने के लिए आवश्यक शक्तियों और प्राधिकार प्रदान करना हमारे गांधीवादी सिद्धांत हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है एट्टी एटवां, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दो कथन दिए हुए हैं, इन दोनों कथनों में से कौन सा कथन सही है आपको ये बताना है। पहला है, किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन को रद्द करने के लिए संसदीय स्वीकृति की आवश्यकता होती है। दूसरा, उन्नीस सौ अठहत्तर के चौवालीसवें संशोधन अधिनियम ने राष्ट्रपति शासन की घोषणा करने की संसद की शक्ति को सीमित कर दिया गया है। अगर आप इन कथनों पर गहराई से गौर करेंगे तो आपको पता चलेगा राष्ट्रपति शासन को रद्द करने के लिए संसदीय स्वीकृति संसदीय स्वीकृति की आवश्यकता नहीं होती, बल्कि राष्ट्रपति किसी भी समय अपनी उद्घोषणा के द्वारा उसको रद्द कर सकता है। तो पहला ऑप्शन तो हमारा वैसे ही गलत हो गया। अब बचा दो। दूसरा कथन सही है क्योंकि उन्नीस सौ अठहत्तर में चौवालीसवीं संशोधन द्वारा राष्ट्रपति की जो उद्घोषणा है उसको की शक्ति को सीमित कर दिया। इसमें क्या कहा, अगर राष्ट्रपति शासन को एक वर्ष से अधिक से, से आगे बढ़ाना है तो उसके लिए संसद की शक्ति को एक नया उपबंध प्रस्तावित करना होगा और एक वर्ष के बाद राष्ट्रपति को एक समय में छः महीने के लिए केवल तभी आगे बढ़ाया जा सकता है जब दो प्रकार दो तरह की शर्तें हों। पहला, राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा पूरे भारत में हो या किसी भाग में लागू हो। राष्ट्रपति शासन को राष्ट्रपति केवल दो ही अवसरों पर आगे बढ़ा सकता है, या तो संपूर्ण भारत में या भारत के किसी हिस्से में राष्ट्रपति शासन लागू हो। दूसरा, <clears throat> चुनाव आयोग यह प्रमाणित कर दे कि इन जो वर्तमान स्थिति है उसमें राज्यसभा के राज्य के विधानसभा के आम चुनाव नहीं हो सकते। तो इसका राइट आंसर है मात्र दो, बी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है 89, संविधान सभा के संदर्भ में तीन कथन दिए हुए हैं, इनमें से आपको बताना बताना है कौन सा कथन सही है। यह पूरी तरह संप्रभु निकाय थी, बिल्कुल सही है, क्योंकि उस टाइम जो भारत स्वतंत्रता अधिनियम हुआ था उन्नीस सौ सैंतालीस, उसके अनुसार यह प्रावधान था कि जो संविधान सभा है वो बिल्कुल तरह, पूरी तरह से संप्रभु निकाय होगी। दूसरा कथन है, यह ब्रिटिश संसद द्वारा भारत के संबंध में बनाए गए किसी बनाए गए किसी भी कानून को निरस्त कर सकती है या बदल सकती है। यह भी बिल्कुल सही है, क्योंकि जो उन्नीस सौ सैंतालीस वाला अधिनियम था जिसको हम भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम कहते हैं, उसमें यह प्रावधान था। तीसरा, रियासतें कभी भी विधानसभा में शामिल नहीं हो सकती। ये बिल्कुल एक्सट्रीम शब्द है, क्योंकि रियासतों के प्रतिनिधियों को कभी भी शामिल होने का अधिकार दिया गया था। तो इसका राइट आंसर होगा ए, यानी मात्र एक और दो कथन सही हैं।
नेक्स्ट हमारा नब्बेवां क्वेश्चन भारत शासन अधिनियम 1919 के बारे में है। भारत शासन अधिनियम 1919 के बारे में है। इसके बारे में कौन सा कथन सही नहीं है? अगर आप देखेंगे, पहला कथन, इस, इसने प्रांतीय विषयों को आरक्षित और हस्तांतरित विषयों में विभाजित कर दिया, बिल्कुल सही कथन है। इसने उच्च और निम्न सदनों के साथ केंद्र में एक द्विसदनीय विधायिका की शुरुआत कर दी थी, बिल्कुल सही है। इसने राज्यों को अपना बजट बनाने के लिए अधिकृत किया, यह भी बिल्कुल सही है। इसने पहली बार मुसलमानों, सिखों और आंग्ल भारतीयों के लिए पृथक निर्वाचन मंडल का प्रावधान दिया, ये गलत है क्योंकि मुसलमानों के लिए उन्नीस सौ उन्नीस, उन्नीस सौ नौ में ही प्रावधान हो चुका था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है 93, जो कि संविधान के मूल ढांचे से संबंधित है। मूल संरचना के सिद्धांत के संदर्भ में दो कथन दिए हुए हैं, इनमें से कौन सा कथन सही है? पहला है, यह सर्वप्रथम केशवानंद भारती मामले में उत्पन्न हुआ, बिल्कुल सही है। जो उन्नीस सौ तिहत्तर में केस आया था केशवानंद भारत, केशवानंद भारतीवाद, उसमें ही संविधान के मूल ढांचे के वकालत हुई थी। दूसरा कथन है, यह भारतीय संविधान की कठोरता और लचीलेपन के बीच संतुलन को कमजोर करता है, ये गलत है क्योंकि जो मूल संरचना का सिद्धांत है ये भारत की कठोरता और लचीलेपन के संतुलन को कमजोर नहीं बल्कि मजबूत करता है। तो हमारा राइट आंसर क्या होगा? ओनली वन, क्योंकि उन्नीस सौ तिहत्तर में जो प्रावधान जोड़े गए थे केशवानंद भारती केस के माध्यम से, वो भारतीय संविधान को एक जीवित दस्तावेज का रूप भी प्रदान करता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है 91, उस उनका जन्म तमिलनाडु में हुआ था। वे श्री वैष्णववाद के दर्शन में सबसे सम्मानित आचार्य हैं। वे वेदांत की विशिष्टताद्वैत उपशाखा के प्रमुख प्रस्तावक के रूप में प्रसिद्ध हैं। उन्होंने भाष्य जैसे प्रभावशाली ग्रंथों की रचना की। ये किसके बारे में कथन है? हमारा जो चार नाम दिए हुए हैं, सिद्धेश्वर, सोमेश्वर, तिरुवल्लूर और श्री नाम रामानुजाचार्य। ये जो कथन दिए हुए हैं वो श्री रामानुजाचार्य से संबंधित है। आप इसको याद भी कर सकते हैं और स्किप भी कर सकते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है 94, अनुच्छेद 20 जो अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण का प्रावधान करता है, इसके बारे में कौन सा कथन सही है? पहला कथन है, दीवानी या फौजदारी मामलों में, दीवानी या फौजदारी मामलों में कोई पूर्व पद प्रभाव कानून एक्स पोस्ट फैक्टो लॉ अधिनियमित नहीं किया जाएगा। पहला कथन गलत है, क्योंकि जो इसमें सिर्फ फौजदारी मामले ही काउंट करते हैं, अर्थात फौजदारी मामलों में फौजदारी मामलों में कोई पूर्व पद प्रभाव कानून अधिनियमित नहीं हो सकता। दूसरा है, शव अभिशासन से सुरक्षा में अंगूठे के निशान और रक्त के नमूने देने से सुरक्षा शामिल है। ये भी गलत है, क्योंकि शव अभिशासन के विरुद्ध संरक्षण का विस्तार नहीं है। भौतिक विषयों में आवश्यक उत्पादन पर अंगूठे का निशान, हस्ताक्षर, रक्त के नमूने की अनिवार्यता पर या किसी इकाई की प्रदर्शनी की अनिवार्यता तक ही विस्तारित है। नेक्स्ट हमारा, किसी लोक सेवक के विरुद्ध भ्रष्टाचार के आरोपों के मामलों में दोहरी अख्ती से बचने के लिए या तो न्यायालय या विभाग को ही कार्रवाई करनी चाहिए। ये कथन भी गलत है, क्योंकि दोहरी अख्ती के विरुद्ध सुरक्षा का मामला केवल एक कानूनी न्यायालय या न्यायिक अधिकरण के समक्ष ही उठाया जा सकता है। दूसरे शब्दों में यह विभागीय और प्रशासनिक अधिकारियों के समक्ष सुनवाई में लागू नहीं है, क्योंकि ये न्यायिक प्रकृति के नहीं हैं। नेक्स्ट, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारत के नागरिक संघ और राज्य दोनों के प्रति निष्ठावान होते हैं। भारत में केवल जन्म से ही नागरिक ही राष्ट्र जन्म से नागरिक ही राष्ट्रपति के पद के लिए पात्र है। अगर आप देखें, भारत के नागरिक संघ और राज्य दोनों के प्रति निष्ठावान होते हैं, ये गलत है। भारत में संघीय व्यवस्था है और एक दोहरी राज व्यवस्था की परिकल्पना करता है, लेकिन यह केवल एकल नागरिकता का प्रधान प्रावधान करता है। अर्थात भारत में नागरिक केवल संघ के प्रति निष्ठावान होते हैं, न कि राज्य के प्रति। दूसरा, भारत में केवल जन्म से नागरिक ही राष्ट्रपति के पद के लिए योग्य होता है, ये भी गलत है। भारत में जन्म से और प्राकृतिक रूप से नागरिक दोनों ही राष्ट्रपति पद के पात्र होते हैं, जबकि संयुक्त राज्य अमेरिका में क्या प्रावधान है? संयुक्त राज्य अमेरिका में संयुक्त राज्य अमेरिका में केवल जन्म से ही जो नागरिक होता है वही राष्ट्रपति पद का हकदार बन सकता है। नेक्स्ट हमारा 95 हमारा नेक्स्ट है संविधानवाद सीमित सरकार का संविधानवाद सीमित सरकार, संविधानवाद सीमित सरकार का दर्शन है। भारतीय संविधान की निम्नलिखित में से कौन सी विशेषताएँ इस दर्शन को परिवर्तनीय बनाती है? पहला है मूल अधिकार, दूसरा है राज्य निर्देशक तत्व, तीसरा है मूल कर्तव्य। आपको बता दूँ, मूल अधिकार ही सीमित सरकार को बनाती है। जो मूल अधिकार है वो सीमित सरकार का दर्शन है। संविधानवाद क्या होता है? संविधानवाद सीमित सरकार के संदर्भ को दर्शाता है, अर्थात इसके ऊपर मतलब सरकार के ऊपर कुछ न कुछ नियंत्रण होता है। इसका अर्थ यह है कि सरकार सरकार को प्रदान की गई शक्तियाँ असीमित नहीं है बल्कि सीमित है। मूल अधिकार सरकार की शक्तियों पर सीमा के रूप में कार्य करते हैं, जैसे राज्य को नागरिकों की वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अधिकार का सम्मान करना चाहिए। यदि सरकार इन अधिकारों का सम्मान नहीं करती तो पीड़ित नागरिक इन्हें लागू करवाने के लिए न्यायपालिका की सहायता ले सकता है। इस संदर्भ में ये प्रतिबिंब कार्य करते हैं। लेकिन जो नीति निर्देशक तत्व होते हैं, जो नीति निर्देशक तत्व होते हैं वो सरकार पर प्रतिबंधों और सीमाओं के रूप में कार्य नहीं करते। क्यों? क्योंकि ये परिवर्तनीय नहीं होते, अर्थात इनको लेकर कोई भी न्यायालय में नहीं जा सकता। इसी प्रकार मूल कर्तव्य है, ये भी सरकार के ऊपर प्रतिबंध नहीं लगाते। क्यों? क्योंकि ये न्यायालय में परिवर्तनीय नहीं है। तो इसका राइट आंसर होगा ओनली वन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, यदि सशस्त्र विद्रोह के आधार पर राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा की जाती है तो क्या होगा? ऑप्शन ए, तो अनुच्छेद 19 के तहत प्रदत्त मूल अधिकार स्वतः ही स्वतः ही निलंबित हो जाते हैं। दूसरा, यदि राष्ट्रपति मूल अधिकारों के प्रवर्तन के लिए न्यायालय जाने के अधिकार को निलंबित कर सकता है। तीसरा, अनुच्छेद 22 और अनुच्छेद 21 द्वारा प्रदत्त मूल अधिकारों के प्रवर्तन को निलंबित नहीं किया जा सकता। तो आप देखेंगे पहला ऑप्शन हमारा गलत है, क्योंकि मात्र सशस्त्र विद्रोह के आधार पर मूल आर्टिकल 19 के तहत जो मूल अधिकार हैं उनको निलंबित नहीं किया जा सकता, क्योंकि यह प्रावधान सिर्फ युद्ध या बाह्य आक्रमण के आधार पर अगर कोई राष्ट्रीय आपातकाल लगता है उस टाइम के लिए ये लागू होता है।
दूसरा क्वेश्चन, राष्ट्रपति मूल अधिकार के प्रवर्तन के लिए न्यायालय के अधिकार जाने के अधिकार को निलंबित कर सकता है, बिल्कुल सही है। तीसरा कथन हमारा, अनुच्छेद 21 और 22 द्वारा प्रदत्त मूल अधिकारों के प्रवर्तन को निलंबित नहीं किया जा सकता, ये भी गलत है। अगर राष्ट्रपति चाहे तो इसको भी निलंबित कर सकता है। तो हमारा ओनली दो कथन ही सही है, तो इसके आधार पर हमारा राइट आंसर आप देख सकते हैं तो बी बनता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है 98, सरकार की निम्नलिखित में से कौन सी पहले राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को प्रभावी बनाती है? पहला कथन, पैंसठ वर्ष से अधिक आयु के लोगों के लिए वृद्धावस्था पेंशन योजना। आपको पता है कि जो नीति निर्देशक तत्व है उसमें सरकार क्या करती है, जो अनुच्छेद इकतालीस के तहत जो शिक्षा पाने के अधिकार को बेकारी, बुढ़ापा, बीमारी आदि की दशाओं में लोगों की सहायता का प्रावधान करने का जिम्मा उठाती है। दूसरा, दंड प्रक्रिया संहिता को अपनाना, ये भी नीति निर्देशक तत्वों को प्रभावी बनाती है। अनुच्छेद 50 में क्या कहा गया गया है कि न्यायपालिका और कार्यपालिका के पृथक्करण की मांग करता है और जिसके तहत दंड प्रक्रिया संहिता को अपनाया गया। तीसरा, प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना, ये भी नीति निर्देशक तत्वों को प्रभावी बनाती है, क्योंकि अनुच्छेद 48 में क्या है, कृषि और पशुपालन के आधुनिकीकरण की मांग करता है। चौथा पॉइंट है मनरेगा। मनरेगा भी नीति निर्देशक तत्वों को प्रभावी बनाता है। क्यों? आर्टिकल 41 में क्या है, काम पाने के अधिकार को, और आर्टिकल 43 में क्या है, श्रमिकों के निर्वाह मजदूरी का उपबंध करता है। इसका मतलब एक दो तीन चार सभी नीति निर्देशक तत्वों को प्रभावी करते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है 97, भाषाई अल्पसंख्यक अल्पसंख्यकों के लिए विशेष अधिकारी के संदर्भ में निम्न कथनों पर कौन सा कथन सही है? पहला कथन है, इसका प्रावधान 350 बी के तहत किया गया है, बिल्कुल सही है। अगर कोई भाषाई अल्पसंख्यक लोग हैं उनके लिए विशेष अधिकारी का प्रावधान किसके तहत किया गया है? अनुच्छेद 350 के बी के तहत। यह संविधान के तहत भाषाई और धार्मिक अल्पसंख्यक दोनों के लिए उपबंधित रक्षा उपाय से संबंधित सभी मामलों की जांच कर सकता है। यह सही नहीं है। यह उन्हीं की यह केवल भाषाई अल्पसंख्यकों के, क्योंकि ये अल्पसंख्यक कौन से है? भाषाई, और जो अधिकारी है वो भी भाषाई अल्पसंख्यकों के लिए विशेष अधिकारी होता है, और यह धार्मिक अल्पसंख्यकों के अधिकारों से संबंधित जांच नहीं करता, क्योंकि शब्द देखें, शब्द क्या था? भाषाई अल्पसंख्यकों के लिए विशेष अधिकारी, इसी का प्रावधान 350 बी में है। यह धर्म से संबंधित जो अल्पसंख्यक है उनके मामलों की जांच नहीं करता। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन 99 बहुत इंपॉर्टेंट है। नीति आयोग के टीम इंडिया विंग में शामिल है, क्या शामिल है? पहला ऑप्शन है प्रधानमंत्री और मुख्य कार्यकारी अधिकारी, दूसरा है प्रत्येक राज्य और केंद्रीय मंत्रालय के प्रतिनिधि। बिल्कुल आसान है, जो नीति आयोग की जो टीम इंडिया शाखा है उसमें राज्य और मंत्रालय के प्रतिनिधि शामिल होते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, भारतीय संविधान नागरिकों को निम्नलिखित में से किसकी गारंटी देता है? पहला ऑप्शन है प्रतिष्ठा की गारंटी देता है, बिल्कुल सही है। अवसर की समानता बिल्कुल सही है। विधि के समक्ष समानता ये बिल्कुल सही है, लेकिन जो परिणामों की समानता है वो संविधान गारंटी नहीं देता। तो राइट आंसर क्या है हमारा? एक दो चार। दोस्तों अगर प्रयास अच्छा लगता है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक करें। हम ऐसे ही तीस चालीस पचास पेपर भी करेंगे। धन्यवाद दोस्तों, लगे रहो।